चाहिन बच्चों कैसे हैं आप लोग बच्चों आज आपके लेकिया आएं calculation of theoretical yield, different numerical problems में इसका जानना जरूरी है कि percentage yield पे बहुत सारे question बनते हैं, percentage atom economy पे question बनते हैं वहाँ पे अगर आपको yield निकालना नहीं आता है या yield concept में confusion है तो आपको problem होने वाली है तो ये problem आपको ना हो इसके लिए हम लोग आज इसको sort out करते हैं तो चलिए सुरू करते है theoretical yield बच्चों theoretical yield को हिंदी में सैध्धान्तिक उपस भी कहते हैं माल लीजे आप कोई काम करते हैं कोई factory चलाते हैं तो उस factory में कितना product बनना चाहिए जब आप उस माल को calculate करते हैं product को calculate करते हैं तो ये कहलाती है calculation of yield तो बच्चों theoretical yield का मतलब होता है how much product should form in a balance equation किसी भी balance chemical equation में कितना उत्पाद या product बनना चाहिए जब हम लोग ये calculate करते हैं उस balance equation में तब ये कहलाता है theoretical yield in a balanced chemical reaction yield refers to the amount of product form यही तो बताया था आपको कि किसी भी balance chemical reaction के अंदर कितना product बना है ये calculate किया जाता है ये बता रहा जाता है yield की term में yields are of two types theoretical and actual yield बच्चों जो हम यहाँ पे yield की बात कर रहे हैं उपज की बात कर रहे हैं उत्पादन की बात कर रहे हैं तो किसी भी reaction के अंदर जो product की amount होती है उत्पादन होता है वो दो तरह से व्यक्त किया जाता है दो तरह से दिखाया जाता है एक कहलाता है theoretical yield और दूसरा कहलाता है actual yield क्या ये आपको clear है तो आपको heading से आपको clear हो गया होगा कि हम यहाँ पे दो yield में से theoretical yield की बात करेंगे theoretical yield निकालना सीखेंगे बच्चो अगर आपको equation नहीं दिया है language दिया है तो आप उस language की help से सबसे पहले आप equation एक reaction को बनाएंगे लिखेंगे balance the equation if it is not balance और अगर वो reaction जो आपको दी है वो balance नहीं है या फिर आपने लिखके बनाई है दोनों ही हालात में reaction equation balance होनी चाहिए calculate molar mass of reactant and product in the balance equation और उसके बाद बच्चो आप दोनों साइड में reactant और product के molar mass को calculate कर लेंगे उस simple stoichiometry of the reaction to make relation between reactant and product बच्चो आपको उस balance equation में जो आपने balance करने के बाद वहाँ पे stoichiometry coefficient यूज़ किये है 2, 3, 4 जो आप number यूज़ करते हैं उन stoichiometry coefficient की help से आप reaction के अंदर reactant और product में relation बनाते हैं संबंद बनाते हैं if reaction has two or more reactants then go with limiting reagent and product बच्चो दियान नखीगा अगर reaction के अंदर एक reactant दिया हुआ है तब तो कोई समस्या नहीं है खुस हो जाईए लेकिन अगर आपकी reaction के अंदर दो या दो से जादा अभीकारक या reactant बनते हैं left side पे तो वहाँ पर आपको जो आप संबंद बनाएंगे limiting reagent और product के बीच मैं आपको यह clear करूँगा example के साथ बस आप दियान नखीगा इस condition को आईए बच्चो एक numerical एक example की help से हम लोग इसको clear करते हैं in an experiment 20 gram of potassium chlorate heated to produce oxygen gas find theoretical value of yield of oxygen gas here बच्चो एक experiment के अंदर 20 gram potassium chlorate को गरम करके oxygen gas बनाई जाती है तो पूछ रहा है कि इस reaction के अंदर spectacle के अंदर oxygen की theoretical value of yield क्या होगी theoretical yield बताईए या फिर सैधान्तिक मातरा बताईए उत्पन oxygen की तो देखिए आप यहाँ पे देख पा रहे हैं कि इस question में equation नहीं दिया है तो पहले आप जानते हैं हमको यहाँ पे equation बनाना पड़ेगा देखिए मैंने यहाँ पे equation generate करिया आप जानते हैं potassium chlorate को KCLO3 बोलते हैं solid होता है बिटा KCLO3 left में लिखा है is equal to KCLO solid plus O2 gas equation आपको clear हुआ which is missing है वो पूरी करेंग और वो है heat तो यहाँ पे KCLO3 को heat किया तो आपने पाया KCLO solid और O2 gas अब दूसरा नियम यह था कि equation बनाने के बाद वो आपको balance करना है तो बच्चो balancing of the equation पे पहले हम लोग दो वीडियो आपको सिखा चुके हैं उन दोनों वीडियो के अंदर हमने तीन method discuss किये थे तो hopefully यह आपको clear हो गया होगा फिर भी अगर किसी बच्चे को balancing of the equation reaction balance नहीं होती है सर परिसान मत हो not in sun chemistry junction जाके वो वीडियो देख लीजिएगा description में आपको उनका link मिल जाएगा balance the equation दिखिया आपने यहाँ पे balance किया तो 2 KCLO3 यहाँ पे KCLO3 के पहले 2 लगाया है यहाँ पे 2 KCLO3 होगे यहाँ पे 3 O 2 हो गया आप चेक कर लीजिए आपका equation balance हो चुका है तो बच्चों यहाँ पे एक चीज तो आपको clear हो ही गई होगी कि इस reaction के अंदर जो reactant है वो हमारा KCLO3 है और जो हमारा product है वो यहाँ पे O 2 है तो आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पे R और P mention किया है क्योंकि हमको यहाँ पर इन दोनों के बीच relation बनाना है संबंद बनाना है अब अभी question बहुत simple है बच्चों आप यहाँ पे देख सकते हैं कि यहाँ पर reactant जो अभीकारक है left side में वो केवल एक ही है KCLO3 तो इस question में कोई समस्या नहीं आती है समस्या तभी आएगी जब left side में यहाँ पर दो या दो से ज़ादा अभीकारक होंगे तो यहाँ पर तो केवल एक है तो खुस हो जाएए not answer, only solution तो solution कैसे आएगा सर इस reactant और इस product में बनाएए संबं balance equation के coefficient की help से यहाँ पर आप देख सकते हैं KCLO3 के 2 mole use हो रहे है और O2 के 3 mole बन रहे है यही आपको relation यहाँ पर दिखाना है reactant और product के लिए अब बच्चों यहाँ पर इस question के अंदर जो आपको दिया है जो आप जानते हैं उसको हम लोग summarize कर लेते हैं तो बच्चों आप देख सकते हैं weight और mass of KCLO3 जिसको WKCLO3 से दिखाया है 20 gram question में दिया था उपर आप देख के आएं molar mass of KCLO3 के को M से दिखाते हैं M KCLO3 is equal to 122.55 gram per mole clear हुआ एक mole KCLO3 का जो दरवयमान होगा वो 122.55 gram होगा क्या है आपको clear है यह molar mass है बच्चों KCLO3 जिसको capital M से दिखाया है जानते हैं कि Dioxygen Gas का molar mass जिसको MO2 से दिखाया है 32 gram per mole होता है यानि एक mole O2 का दरवयमान 32 gram होगा क्या यह clear है आपको हमारा जो target है यहाँ पर वो आपको दिखाई दे रहा है कि इस question के अंदर theoretical yield निकालना है आपको Dioxygen Gas का जिख मातरा की इस balance equation में कितना O2 आना चाहिए वो हमको यहाँ पर theoretical amount निकालनी बाकी है अब आप जानते हैं कि आपकी reaction balance हो चुकी है चीजे साफ हैं तो आपको इस reactant और product में relation संबंद बनाना है by using stoichiometry of reactant and product यहाँ पर इनके stoichiometry coefficient जो है reactant के और product के तीन और दो जो दिख रहे हैं इनको हम लोग use करने वाले हैं बच्चो आपने देखा था balance equation में दो मोल KCLO3 के गरम करने पर आपको 3 मोल O2 product के मिले थे अगर हम मैं एक मोल KCLO3 का लेता हूँ तो बताइए O2 gas कितना मिलेगा 3 by 2 मोल clear है आपको very good बच्चो यहाँ पर यह मोल का संबंद आया है KCLO3 reactant और O2 gas product के बीच में इसको हम लोग amount में convert करेंगे तो एक मोल में तो हो गया 122.55 gram KCLO3 जो देता है 3 by 2 into 32 gram क्योंकि एक मोल में 32 gram होता है तो 3 by 2 में कितना होगा multiply कर दीजिए तो O2 gas के gram आपको मिल जाएंगे क्या यह clear है आपको तो अब तक आपने देखा कि यहाँ पे हमने जो stoichiometric coefficient थे reaction के अंदर balance equation में उनको यूज करके KCLO3 reactant और O2 gas product में हमने संबंद स्थापित कर लिया है amount निकाल ली है यहाँ से आ गया आपका 15.67 gram O2 gas बच्चो यही है आपकी और हमारी theoretical yield इतना हमको O2 इस balance equation में बनना चाहिए on the paper और यह कभी भी संभव नहीं होता है तो इस तरीके से हम लोग किसी भी balance equation में theoretical yield निकाल लेते हैं theoretical yield बच्चो 100% yield होती है 100% मातरा होती है किसी भी product की किसी भी उतपाद की क्या यह आपको clear है नहीं clear है तो मैं दूसरे example को लिटा हूँ उससे आपको definitely clear हो जाएगा fine theoretical yield of sodium sulfate when 32.18 gram of sulfuric acid reacts with excess of sodium hydroxide to produce 37.91 gram of sodium sulfate बच्चों simple से question है यहाँ पर reaction नहीं दिया है rules हम लोग जानते हैं पहले हम लोग equation बनाते हैं तो बच्चों आप देख पा रहें equation हमारी तैयार हो गई है लेकिन balance नहीं है तो अगला step भी आप जानते हैं balance कर लेते हैं आइए तो यह देखिए हमारी reaction बैलेंस हो चुकी है आप देख पा रहें S2SO4 aqueous plus 2 NaOH aqueous is equal to 2 mol of S2O plus Na2SO4 सर reaction ready है बचो उसके बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं given है mass of S2SO4 यहाँ पर S2SO4 की amount दिया था दरवयमान दिया था W से दिखाते हैं दिखाते हैं दिखाते हैं डिलमने weight होता है बेटा W S2SO4 दिया था 32.18 gram question के अंदर और आप जानते है कि molar mass जो होगा S2SO4 का आणविक दरवयमान जिसको बोलते हैं हिंदी में M से दिखाते है molar mass M S2SO4 होगा 98.08 gram per mol 1 mol S2SO4 का जो दरवयमान होगा मात्रा जो होगी वो 98.08 gram होती है mass of Na2SO4 Na2SO4 की amount दी हुई है question के अंदर वो दिया हो है weight दिया हो है mass दिया हो है W Na2SO4 से दिखाया है 37.91 gram ये भी दिया है और आप जानते हैं कि जो Na2SO4 का molar mass होता है जिसको M Na2SO4 से दिखाया है आणविक दरव 1 mol का क्या ये आपको clear है अब यहाँ पे आपको बनाना है relation किसके बीच reactant और product के बीच अब यहाँ पे थोड़ा सा चोकनना हो जाए कि इस reaction की अंदर left side में 2 reactant आपको दिखाया दे रहे है H2SO4 और NUH अगर एक होता तो कोई चिंता थी नहीं लेकिन कभी कभी reaction के अंदर 2 या 2 से जदर reactant या अभी कारक left side में हो जाते हैं समस्या अटक सी जाती है यहाँ पे आपको limiting reagent निकालना आना चाहिए जिसको हिंदी में सीमान तक अभी कारक भी बोलते हैं उसका वीडियो हम लोग बाद में अलग से देखेंगे लेकिन तो अगर आपको reaction में 2 या 2 से जद limiting reagent यह LR होगा उसका संबंद बनाएंगे आप product के साथ आपको clear हुआ होगा यही आपका last point भी था यहाँ पे आपको clear हो पा रहा होगा कि एक mol जो S204 आपका reactant है वो आपका 1 mol Na2SO4 product को दे रहा है एक mol S204 एक mol Na2SO4 इस relation को पगड़ के रखिए बच्चों आप देख पा र relation तियार कर लिया है एक mol S204 देता है एक mol Na2SO4 product clear हुआ आपको और आपने अभी discuss किया था given में उपर कि एक mol S204 का जो molar mass होता है आणविक दरवयमान होता है वो होता है 98.08 gram तो मैं इसको ऐसे भी बोल सकता हूँ एक mol की जगे एक mol को मैंने amount में convert कर लिया है कि यहाँ पे 98.08 gram S204 देता है 142.04 gram of Na2SO4 बच्चों 142.04 gram आपने उपर दिखा था यह एक mol Na2SO4 का आणविक दरवयमान या molar mass होता है अब यहाँ पे इस question में दिया था बच्चों कि 32.18 gram S204 जो है वो कितना Na2SO4 देगा इसके लिए पूछा था तो हमने यहाँ पे संबंद बना दिया है कि 98.08 gram देता है 142.04 gram Na2SO4 32.18 gram S204 देगा कितना तो गुणा भाग करके हाथ में कुछ ऐसा आएगा बच्चों तो value होगी 46.60 gram और यही तो है आपकी और हमारी theoretical yield तो बच्चों यह theoretical yield आ चुकी है तो theoretical yield क्या होती है आपको clear हुआ होगा किसी भी balance equation में product की amount जो आप calculate करते है ideal, others value होती है उसको बोलते है हम लोग theoretical yield तो इस reaction के अंदर Na2SO4 की theoretical yield 46.60 gram होगी अब यहाँ पे एक note है बड़े काम का है आगे भी आप जानेंगे लेकिन अभी जान लीजे कि किसी भी reaction के अंदर theoretical yield हमेशा ज्यादा होती है actual yield से बताया था सुरुआत मे yield दो तरह की होती है किसी भी reaction के अंदर actual yield और theoretical yield, theoretical yield जो होती है पिटा theory के हिसाब से होती है और theory जो और practical होते है उसमें difference होता है तो theoretical value 100% होती है जो कभी किसी reaction में नहीं आती है इसलिए theoretical yield हमेशा actual या practical value से जादा होगी ही होगी ध्यान न कियेगा बोलेगा नहीं तो example की help से clear किया कि किसी भी question में किसी भी reaction के अंदर आप कैसे चुटकियों में theoretical yield निकाल सकते हैं